Good evening students, welcome to PVR study. बच्चों आपको पता है कि शाम को सात बजे इस समय kaksha 10 की मैथ हो रही, ncert पाठ्यक्रम पर आधारित आपकी ये क्लास होती, हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों बच्चों के लिए ये महत्वपूर्ण होती है। दोनों लोग इसे समझ सकते हैं, चाहे आप हिंदी मीडियम से हैं या इंग्लिश मीडियम से। Exercise 12.1 चल रहा है आपका, ध्यान दीजिए ऊपर साइड में। क्वेश्चन नंबर चौथा आज हम लोग इसमें हल करेंगे। अ, इस 12.1 में भैया केवल 5 क्वेश्चन हैं, जिसमें से मैंने अभी तक 3 करवा दिए हैं, एक आज अभी करवा दे रहा हूँ, थोड़ा टाइम कम है, और एक आपका अगले क्लास में हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, मैं बोल रहा हूँ, और जाइएगा नहीं कहीं। क्वेश्चन कहता है कि किसी कार के प्रत्येक पहिए का व्यास 80 सेंटीमीटर है। जिसके पास किताब नहीं है बताओ, किसके पास नहीं है भाई? सबके पास है ना? ncert किताब खोल लो, पेज नंबर 248। जिनके पास नहीं है वो ध्यान से सुने और लिखें, मैं धीरे-धीरे बोल रहा हूं। किसी कार के प्रत्येक पहिए का व्यास 28 सेंटीमीटर है। यदि कार का, सॉरी, यदि कार 66 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, मतलब जो कार है वो 66 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से क्या है, दौड़ रही है, तो 10 मिनट में आ, प्रत्येक पहिया जो है वो कितने चक्कर लगाती है। कहने का इनका ये मतलब है कि एक कोई कार है जिसकी पहिया है, समझ रहे हो, ये कार की क्या है, पहिया है। इसका कह रहा है कि व्यास 80 सेंटीमीटर है, यानी व्यास का मतलब ये, ये लाइनें जो है कितना है भैया, पूरा पूरा ये 80 सेंटीमीटर है, समझ रहे हो। मतलब पूरा व्यास का मतलब जानते हो, वृत्त में ना इस परिधि को इधर से उधर मिलाने वाली रेखा व्यास कहलाती है, लेकिन केंद्र से होकर जानी चाहिए। कह रहा कार जो है 66 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, तो ये बताओ कि प्रत्येक 10 मिनट में ये जो पहिया है वो कितना चक्कर लगाएगी, क्योंकि पहिया जब कार चलेगी तो घूमेगी ऐसे ऐसे घन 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 ना। हम्म, चलो लिखो कुछ चीजें यहाँ पे लिखो पहले, इंपॉर्टेंट जो भी चीजें आपके लिए दी गई हैं लिखो। इसमें स्पीड दी है, लिखो स्पीड, स्पीड मतलब चाल, आ, कितना है 66 किलोमीटर पर आवर। समय दिया है, समय मीन्स टाइम, टाइम कितना है, प्रत्येक 10 मिनट बोल रहा है ना, तो आप लिख लो 10 मिनट। और क्या दिया इसमें, देखो अब हम दूरी निकाल लेंगे, अभी हमें इसमें दूरी तो पता है नहीं, तो दूरी क्या हो जाएगा, d इक्वल यानी दूरी, दूरी बराबर चाल गुणे समय, यस इंटू टी यानी स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितना है, 66 है ना, 66। टाइम कितना है, टाइम देखो टी का मान कितना है, जरा सोचो एक मिनट के लिए भाई। देखो एक चीज समझो, टी का मान जो है वो आ, किसमें दिया है, मिनट में दिया है ना। आपको पता है इसको घंटे में बदलेंगे तो कितने घंटे आएंगे, क्योंकि ये किलोमीटर प्रति घंटे में है, तो आप इसे मिनट में नहीं रख सकते हो। तो बेटा देखो एक मिनट में आप सबको पता है कितने घंटे होंगे, एक बटा साठ घंटे होंगे। हाँ, जानते हो कि नहीं? अरे भाई ये जानते हो एक घंटा बराबर साठ मिनट होता है, तो एक मिनट बराबर एक बटा साठ घंटा होता है। हाँ, तो इस तरह से क्या करोगे, दस मिनट बराबर दस गुणे एक बटा साठ घंटा, जीरो जीरो कट गया, यानी दस मिनट में एक बटा छह घंटे होगा, तो यहाँ पे एक बटा छह रखोगे। कितना रखोगे? एक बटा छह, ठीक है। तो बाबू ये कट जाएगा, आपका डी आएगा ग्यारह किलोमीटर, यानी दूरी कितना है, ग्यारह किलोमीटर है, ठीक है। समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं किसी को? ये चीज याद रखना जो इधर साइड समझाया हूं। एक घंटा में साठ मिनट होता है तो एक मिनट में एक बटा साठ घंटा होता है, इस तरह से दस मिनट में एक बटा छह घंटा होगा, ठीक है। अब नीचे लिखो, चूंकि दूरी किलोमीटर में आई, वो तो मैं कर दिया ना, दूरी किस में आई, किलोमीटर में आई। कार का जो टायर है उसका व्यास सेंटीमीटर में है, इसलिए हम इसे सेंटीमीटर में बदल लेंगे। अब समझ रहे हो, हमें कार के टायर का चक्कर निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसे सेंटीमीटर में बदल लेंगे। तो बाबू ये बताओ एक किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर, ये तुम्हें याद रहना चाहिए। एक किलोमीटर में एक लाख सेंटीमीटर होता है, एक लाख में पांच जीरो होता है, समझ रहे हो? हम्म, तो ये ग्यारह के बाद में आप पांच ही शून्य लगा दोगे, ये क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर, यानी जो दूरी थी वो ग्यारह लाख सेंटीमीटर थी। समझ गए ना? देखिए पहले हमें यहाँ पर निकालना था दूरी, और हमें यहाँ पर एक चीज किलोमीटर पर घंटे में था, दूसरा मिनट में था, तो हमने इसे एक राशि में बदल लिया, सबको घंटे में बदल लिया। हाँ, चाहे तो हम किलोमीटर प्रति घंटे को मिनट प्रति सेकंड में बदलते तो थोड़ा लंबा हो जाता, तो मैंने इसको इसमें कन्वर्ट किया तो हमारा ये सीधा सीधा आ गया किसमें, किलोमीटर में। अब चूंकि हमें जो निकालना लास्ट में फाइंड करना है वो सेंटीमीटर में है, इसलिए इसे हम दोबारा फिर से क्या करेंगे, अब सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, अब हमें निकालना है पहिए का नंबर ऑफ रेवोल्यूशन, जिसे बोलते हैं कार की पहिए का क्या, चक्कर। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर, समझो, यहाँ पर लिखो भाई, लिखो फटाफट, नीचे लिखो। चलो, कार की प्रत्येक जो पहिया है, कार की प्रत्येक पहिया दस मिनट में कुल दूरी लिख देता हूं। देखिए ये चीज जो मैं हिंदी में लिखा हूं बच्चों, इसे इंग्लिश में भी समझ लीजिए आप लोग। आ, कार का टायर प्रत्येक दस मिनट में एक चक्कर लगाएगी बराबर, यानी कार का जो टायर है प्रत्येक दस मिनट में एक चक्कर लगाएगा, उसका सूत्र क्या होगा, जितनी कुल दूरी होगी और एक चक्कर में तय दूरी। समझ रहे हो, कार का टायर प्रत्येक दस मिनट में एक चक्कर लगाएगा, कुल दूरी अपान एक चक्कर में तय दूरी। इसको इंग्लिश में लिखोगे number of revolution equal, number of revolution equal total distance Total distance upon distance in one revolution, distance in one revolution. तो वन रेवोल्यूशन का मतलब जान रहे हो, टायर का जो सरकमफ्रेंस है, इसकी जो परिधि है वही इसका वन रेवोल्यूशन होगी, ठीक है। ए यानी कि एक चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा ये टायर, जितना इसका परिधि है एक चक्कर में ये उतनी ही दूरी जाएगा। अगर बड़ा सा टायर होता है तो एक चक्कर में ज्यादा दूर जाएगा, छोटा सा पहिया है एकदम तो एक चक्कर में थोड़ा दूर खिसक पाएगा। इसीलिए देखे होंगे जिन गाड़ियों के टायर बड़े बड़े होते हैं वो धीमे दिखाई पड़ती चल रही फिर भी तेज चलती हैं, और छोटे पहिया वाली जो है ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, है ना। तो लिख लो इनको, क्या करोगे लिखो। टोटल डिस्टेंस कितना था बाबू, ग्यारह हजार था, अभी अभी आप देखे हो, सॉरी ग्यारह हजार नहीं ग्यारह लाख सेंटीमीटर था। हाँ, और एक चक्कर में तय दूरी मैंने आपको बताया कि जितना इसकी परिधि होगी, परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर, तो सारा मान रख दो, टू इंटू पाई, पाई का मान बाईस बटा सात रख दो, आर, आर मतलब रेडियस। रेडियस देखो बाबू, अगर ये अस्सी सेंटीमीटर इसका व्यास है तो इसकी जो त्रिज्या होगी वो चालीस होगी, वो तुम्हें पता है। इसको अब हमें हल करना है, हम इधर साइड में ला करके हल कर लेते हैं। ध्यान दो, इसको मिटाएंगे, ठीक है, समझ रहे हो ना भैया। चलो इसको मिटाओ फट से। इसको आपको हल करना बहुत ही मतलब एक प्रकार से मजेदार लगेगा। देखो कैसे, मैं तरीका बताता हूं। आप हाई स्कूल में पहुंचे हो ना, अब बेसिक तो आपको सीखना नहीं बहुत, अगर आपको बेसिक नहीं आता तो आप PVR study app download करके पहले बेसिक जाके सीख लो। हाई स्कूल में पहुंचे हो तो चलो हाई स्कूल की बात करें। ये आपका सेवन का ऊपर मल्टीपल हो जाएगा, तो ये ग्यारह लाख गुणे सेवन, नीचे आपका ये बाईस दूना चौवालीस, कितना हो जाएगा, बाईस दूना चौवालीस ना, करके देख लो चाहे तो आप लोग। हाँ, तो ये चौवालीस गुणे चालीस हो जाएगा, लेकिन आप मल्टीपल करके बड़ा नहीं करोगे, गुणा करके कभी बड़ा नहीं किया जाता इसको, ठीक है। हल करना है, आगे बराबर लगा लो। देखो इनका मल्टीपल करके बड़ा ना करो, इनको ऐसे रहने दो। Two into twenty two into four zero forty. अब इनको हल कर लो सीधा सीधा। आ, देखो इनको ग्यारह से काटो तो ग्यारह कम ग्यारह, ये आपके पाँच जीरो है ना, तो आपके जितने भी जीरो हैं आप इनको सारे जीरो को साइड में लिख लो। एक काम करो उसके पहले, हाँ लिख लो फिलहाल पाँच जीरो तीन चार पाँच, एक जीरो से एक जीरो आप काट दो, ठीक है। हमने ग्यारह से काटा बाबू तो ग्यारह दूना ये बाईस हो जाएगा, ठीक है, दो दूना चार और ये चार चौक सोलह, ये आपका हो गया दस हजार, सत्तर हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सत्तर हजार और ये सोलह। इनको भाग कर लो, आपको भाग करना आता है ना, भाग करके देखो सोलह चौका चौसठ कितना जाएगा, सोलह चौका चौसठ बचेगा ये छः और ये हो जाएगा साठ। तो साठ में सोलह का भाग कितनी बार जाएगा भाई, सिक्सटीन थ्री जा कितना होगा, फोर्टी एट, सोलह चौका चौसठ ज्यादा हो जाएगा, हाँ तो तीन बार जाएगा।
तीन बार जाएगा तो आपको पता है सोलह तीन अड़तालीस, बचेगा बारह और वो हो जाएगा एक सौ बीस, यानी आपका तिरालीस पचहत्तर आएगा फाइनल में। भाग करना तुम्हें आता है, कर लेना। तिरालीस पचहत्तर क्या आएगा? चक्कर, यानी कार का जो टायर है वो प्रत्येक दस मिनट में चार हजार तीन सौ पचहत्तर चक्कर लगाएगा। ठीक है, ये आंसर हो गया बाबू। कार का जो टायर है वो प्रत्येक दस मिनट में चार हजार तीन सौ पचहत्तर चक्कर लगाएगा, यानी नंबर ऑफ रेवोल्यूशन जो होगा टायर का, कार के टायर का, वो four thousand three hundred seventy five होगा। ठीक है, तो इसी के साथ इस क्लास को एंड करते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन एक है बचा है, अगली क्लास में देखिएगा। इस समय क्लास थोड़ी छोटी हो रही, माफी चाहते हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करो, बड़ी बड़ी क्लासें होंगी, एक दिन में सब खत्म हो जाएगा। ठीक है, PVRstudy ऐप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, उसमें आपको पूरा फुल कोर्स एक साथ मिल जाएगा। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।